हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR के फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो अपने चल रहा था फिजिक्स का चैप्टर नंबर सात, पार्ट नंबर पाँच अपने आज इसका discuss करने जा रहे हैं। और यहाँ से बच्चों जो स्टार्ट होगा अपना चैप्टर, उसमें अपने क्या आएंगे, डेरिवेशन। ठीक है, आज से डेरिवेशन स्टार्ट हो रही है इस चैप्टर के। अब तक आपने थ्योरी पढ़ ली इस चैप्टर की और जो बेसिक चीजें थी वो पढ़ ली। अब उन बेसिक चीजों को यूज कैसे करना है वो अपने इस डेरिवेशंस में सीखेंगे। समझ आई बात? तो सबसे पहले आपने जो पढ़ा है वो बायो सावर्ट का नियम पढ़ा था। तो बायो सावर्ट का नियम आपने उसका क्या है, गणितीय रूप पढ़ लिया था। फॉर्मूला क्या होता है बायो सावर्ट के नियम का, वो पढ़ लिया था। तो अब उसको अप्लाई करने का टाइम आ गया भी बायो सावर्ट के नियम को लगा के अपने किसका मान निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालना है। तो सबसे पहले जो टॉपिक है वो यही है। आपको पता है बायो सावर्ट का नियम सीधे धारावाही चालक के लिए या चालक तार के लिए लगता है, तो अपने वही ले रहे हैं। अपने टॉपिक है जो आज का वो है लंबे व सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र एक लंबे धारावाही चालक तार के कारण निकालना है। और <clears throat> जो ये है, ये वाला आपका परिमित लंबाई का है। परिमित लंबाई मतलब जिसकी लंबाई आप माप सकते हो, तो परिमित लंबाई का जो अपने पास लंबा सीधा चालक तार है। अब इसके जस्ट बाद जो टॉपिक है वह अपरिमित यानी अनंत लंबाई का तार हो, तो उसको, उसके लिए सबसे पहले आपको यही टॉपिक करना पड़ेगा, उसी से अनंत लंबाई वाला हो पाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो आपकी बुक में भी दे रखा है, जो इसका नाम है मैं आपको बता देता हूं, लंबे व सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र। और इसमें जो पहला टॉपिक है परिमित लंबाई का सीधा धारावाही चालक, जो आप अपनी बुक में देख सकते हो। ठीक है, तो <clears throat> इसमें अपने देखो क्या करते हैं, डायग्राम को समझो और डायग्राम की थ्योरी आपको नोट्स में लिखी हुई मिलेगी। तो डायग्राम में क्या है कि ये ए और बी एक अपने पास तार है, लंबा चालक तार। ठीक है, सीमित लंबाई का है, इसकी लंबाई अपने को नहीं दी हुई कितनी है। और <clears throat> इसमें क्या है कि ये ओ इसका मध्य बिंदु है। इस ओ बिंदु से स्मॉल डी दूरी पर एक पी बिंदु है और इस पी बिंदु पर आपको चुंबकीय क्षेत्र यानी बी का मान निकालना है। ठीक है, इतनी चीज आपको दी हुई है। तो अब अपने क्या करते हैं कि <clears throat> सबसे पहले कुछ चीजें देखो, एक चीज होती है फॉर्मूले में कि कुछ चीजें आपको दी होती हैं और कुछ चीजें आपको अपनी तरफ से माननी पड़ती हैं। फिर आप क्या करते हो, उस मानी हुई चीजों का मान जो आपको चीजें दी होती हैं या जो जिन चीजें जिनके मान आपको दिए होते हैं उनको आपको उस रूप में निकालना पड़ता है। यानी जो अज्ञात राशियां अपनी तरफ से मानी हुई राशियां, उनका ज्ञात राशियों के पदों में मान निकालना पड़ता है। तो अपने वही कर रहे हैं। यहां जितनी चीजें आपको दिख रही हैं ये दी हुई हैं। ठीक है, अब आप कहोगे कि सर दी हुई और मानी हुई का पता कैसे लगेगा, तो वो आपको याद ही रखना पड़ेगा, उसका कोई पता आपको डायरेक्ट ऐसे नहीं लगता, ठीक है। तो देखो वो इसका तार का मध्य बिंदु और इससे डी दूरी पर पी बिंदु पर आपको इस पूरे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालना है। तार में जो धारा है ऊपर की ओर प्रवाहित हो रही है और आई धारा इसमें प्रवाहित हो रही है। समझ आई बात? तो अपने देखो क्या करते हैं, <clears throat> सबसे पहले जो तार के लास्ट वाले बिंदु है, ये वाले बिंदु, इसको भी पी से मिला देते हैं और बी को भी पी से मिला देते हैं, ठीक है। और ये वाला जो कोण है इसको मान लेते हैं थीटा वन कोण है, और ऊपर वाला कोण, क्योंकि देखो ऊपर बी बिंदु बिल्कुल एंड है और उसको आप पी बिंदु से मिला रहे हो, तो अपने को तार, तार को थोड़ा सा ऊपर बढ़ाना पड़ेगा, मतलब ये अपने तार वैसे ही बढ़ाई हुई है, तार का अंतिम सिरा ये वाला ही है ए बिंदु, ठीक है, ए बिंदु है, सॉरी ए बिंदु ऊपर है, तो ये वाला जो कोण है ये थीटा टू कोण आपको लेना पड़ेगा। इतनी बात याद होगी। अब नेक्स्ट क्या है कि अब अपने बायो सावर्ट का नियम लगा के इस पर चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालना चाहते हैं। तो बायो सावर्ट के नियम आपको पता है कि एक अल्पांश के लिए अपने सूत्र निकाला था, तो वही अल्पांश आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा। तो अपने क्या करते हैं कि इस ओ से ऊपर स्मॉल एल दूरी पर, ये स्मॉल एल दूरी पर एक अल्पांश डीएल लेते हैं ये वाला, ठीक है, और ये अल्पांश है जो ये क्यू बिंदु पर अपने ले लेते हैं। किस पर? क्यू बिंदु पर। अब आप कहोगे कि सर ऊपर ही क्यों लिया, नीचे क्यों नहीं लिया, तो आप नीचे भी ले सकते हो, जहाँ मर्जी ले लो अल्पांश, वो आपको कोई दिक्कत नहीं है भी आपने ऊपर ही रखा है नीचे क्यों नहीं लिया। तो उस तरीके से मैं इसलिए नहीं करवाता क्योंकि फिर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि आपकी बुक में और दे रखा होगा, स्कूल में भी बुक के हिसाब से करवाएँगे और मैं अलग तरीके से करवाऊं तो फिर आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। तो आप ये वाला डीएल अल्पांश यहां भी ले सकते हो नीचे, जहाँ मर्जी लो आप, वो आपकी इच्छा है। अपने इस डीएल अल्पांश को लेते हैं और इस डीएल अल्पांश को जब अपने यानी क्यू बिंदु को इस पी से मिलाते हैं तो ये वाला कोण थीटा आता है। अब कई बच्चों के दिमाग में ऐसे आ रहा होगा कि सर आपने डीएल अल्पांश ये वाला लिया है, ये क्यू बिंदु है और इससे टेढ़ा यहाँ पे क्या है आपके पास पी बिंदु है, तो सर ये वाला थीटा क्यों नहीं लिया आपने, ये वाला थीटा क्यों लिया, ठीक है। तो अब आप देखो भी थीटा कोण होता क्या है। थीटा कोण जब आपने बायो सावर्ट का नियम पढ़ा था उसमें थीटा कोण था क्या, डीएल व आर के मध्य कोण, डीएल व आर के मध्य कोण। तो आर क्या था यहाँ पे, जिस बिंदु पर आपने चुंबकीय क्षेत्र निकालना उसकी दूरी इससे, तो ये तो चलो आर होगी, और आप कहोगे कि सर ये तो डीएल है, कंफ्यूजन फिर अभी ये नीचे वाला थीटा होगा या ऊपर वाला थीटा होगा, क्योंकि दोनों ही डीएल और आर के बीच बने हुए कोण है। तो मैंने आपको ये चीज बताई थी कि जब आप धारा लोगे जिस दिशा में, वही आपकी डीएल की दिशा होगी। तो डीएल की दिशा ऊपर वाली है, ठीक है, और आर की दिशा इधर वाली है, ये वाली आर की दिशा है। तो डीएल और आर आपका इधर जा रहा है, तो डीएल और ये आर ये आर है और ये डीएल डी एल है, तो इन दोनों के बीच का कोण थीटा है, ना कि नीचे वाला, क्योंकि नीचे वाला तो क्या हो जाएगा, ये डीएल ऊपर जा रहा है आपका, आप नीचे से कोण नहीं ले सकते, क्योंकि कोण आपको जब सदिश रूप होता है तो अगर मान लो आपका ये वाला वेक्टर ए वेक्टर है, ठीक है, ये वाला वेक्टर बी वेक्टर है, इधर जा रहा है, तो आप ये वाला थीटा कोण थोड़ा लेते हो, कभी भी नहीं, आप इस सदिश को आगे बढ़ाते हो और ये वाला कोण थीटा लेते हो, इस ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का कोण। तो वही चीज यहाँ पे है, डीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का कोण क्या है, थीटा है। ये आप जब सदिश का परिणामी निकाला था ना पिछले साल, क्या <clears throat> P square plus Q square plus two P Q cos theta, तो तब अपने क्या है ये वाला फॉर्मूला यूज किया था। तो उसी कारण अपने थीटा कोण, सबसे ज्यादा बच्चों को यही कंफ्यूजन होता है, और आप में से भी बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन हो सकता है थीटा कोण वाला। तो वो कंफ्यूजन अब आपका दूर हो गया होगा कि ये थीटा कोण यहां पर ही क्यों लिया, क्योंकि थीटा क्या होता है मैं यहां लिख भी देता हूं, डीएल वेक्टर व आर वेक्टर के मध्य कोण, ये होता है, ठीक है। तो इतनी बात समझ आ गई। और इसकी आर दूरी है आपके जो ये पी बिंदु पर जिस पर विद्युत क्षेत्र सॉरी चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालना है। अब देखो अपने क्या करते हैं, ठीक है। अब अपने को दो चीजें माननी है यहां पर, वो दो चीजें आपको क्या माननी है, <clears throat> देखो ये वाला जो कोण है इधर वाला, ये कोण आप मान लेते हो फाई, फाई टू और इधर वाला फाई वन मानना है। वैसे तो कोई भी मान सकते हो, लेकिन आपकी बुक के हिसाब से चल रहा हूं मैं, और नीचे वाला फाई वन थीटा टू की साइड, यानी ये वाला कोण है जो ये अपनी तरफ से माने हुए कोण है, ठीक है ना। तो अपने इसके रूप में भी निकाल सकते हैं। अब ये कोण क्यों माने हैं, क्योंकि इससे फॉर्मूले निकालने आसान हो जाएंगे। ये इसको फॉर्मूले में अभी यूज नहीं करेंगे, लेकिन आगे जब स्पेशल केस आएंगे तो उसमें ये वाले कोण आपकी हेल्प करेंगे। तो ये कोण भी दोनों मान लिए। अब देखो अपने क्या करना है, अब आपको क्या करना है, इस अल्पांश के कारण इस P पर क्या करो, चुंबकीय क्षेत्र का मान लिखो और उसका समाकलन कर दो, ठीक है, इतनी सी बात है। तो dB is equal to, अगर मैं चुंबकीय क्षेत्र का मान लिखूं तो म्यू जीरो बटा four pi I D L sine theta बटा में R square, I D L sine theta बटा में आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखो आपको क्या है, ये डी का मान पता है एक तो, और दूसरा यहां पर क्या पता आपको थीटा का मान पता है भी थीटा कितना दिया हुआ है। तो अब अपने अपने को क्या करना है, इसका समाकलन। तो कुल तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र, कुल तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र बी। तो उसके लिए अपने क्या करेंगे, इस डी बी का समाकलन कर देंगे। तो बी निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, म्यू जीरो बटा four pi I D L sine theta बटा आर स्क्वायर. या आप क्या करोगे, बी बराबर जो कांस्टेंट है mu zero I upon four pi, ये कांस्टेंट है, इसको बाहर लिख लो और डी एल साइन थीटा बटा आर स्क्वायर ये आपको अंदर लिखना पड़ेगा। समझ आई? क्योंकि देखो ये इसको, इसका मान कांस्टेंट क्यों नहीं है, क्योंकि देखो डीएल का मान चेंज हो सकता है, अल्पांश आप बढ़ा ले लो, डीएल का मान चेंज हो सकता है। साइन थीटा अगर आपने पॉइंट की पोजीशन बदल दी तो थीटा भी बदल जाएगा, ये भी कांस्टेंट नहीं है। आर का मान जब आपने पॉइंट की पोजीशन बदल दी तो आर का मान भी बदल जाएगा, मतलब इन तीनों में कोई कांस्टेंट नहीं है। अब आपको क्या करना है कि जो इसमें राशियां दी हुई हैं उसको सिंपल राशियों के रूप में मान निकालना है। ये डीएल है, डीएल अपने को सीधा नहीं पता, डीएल का पूरा समाकलन जब इस तार की लंबाई नहीं पता अपने को, तो अपने क्या है डीएल का मान कैसे निकालें। तो डीएल का सबसे पहले अपने डीएल का मान निकालेंगे सिंपल रूप में, फिर आर का मान निकालेंगे सिंपल रूप में, और फिर उसको इस समीकरण में रख के अपने क्या कर देंगे, समाकलन कर देंगे। समझ आई बात? ठीक है। तो अब देखो क्या करते हैं अपने, सबसे पहले डीएल का मान, डीएल का मान निकालते हैं। तो डीएल का मान निकालने के लिए देखो मैं एक त्रिभुज ले रहा हूं, ये वाला, ये P है, ये O है और यहाँ पे Q है, और ये ऊपर वाला कोण है जो Q को मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये वाला कोण थीटा है, ठीक है, ये वाला कोण 90 डिग्री है यहाँ पे, और ये D दूरी है आपके पास, ये R है और ये L है, इस Q बिंदु की दूरी है जो यहाँ से, ठीक है। ये वाला त्रिभुज ले रहा हूं, त्रिभुज कौन सा है ये वहां से देखो ओ पी क्यू से, ओ पी क्यू से, ठीक है। तो अब यहां से अगर मैं बात करूं आपके पास, देखो आपके पास अज्ञात राशि इसमें पता है क्या है, ठीक है, ज्ञात राशि ओनली इसमें क्या है, डी और थीटा है। आपको इसी के रूप में मान निकालना है, आर और एल दोनों ही अज्ञात है आपके लिए, बस ये याद रख लो, ठीक है। तो आर और एल दोनों ही अज्ञात है क्योंकि आर और एल का मान पॉइंट के हिसाब से बदलता जाएगा। तो अब देखो क्या है, डी और थीटा के रूप में अपने को डीएल का मान निकालना है। तो अपने क्या करते हैं कि यहां पर अगर मैं यहां पे लिखूं एल अपॉन डी, एल अपॉन में डी। तो देखो एल यहाँ पे क्या है, ये वाला कोण आपके पास थीटा है तो अंदर वाला कोण मुझे क्या है बता सकते हो कितना होगा? आप कहोगे कि सर 180 माइनस थीटा होगा ये वाला कोण, अंदर वाला कोण, ठीक है। तो अब इस कोण के सामने वाली भुजा कौन सी होगी, लंब होगी, तो ये कौन सा हो गया, लंब, और 90 डिग्री के सामने वाली कर्ण, और ये क्या होगी, आधार, ठीक है। तो एल बटा डी, आधार बटा लंब, आधार बटा लंब आपके पास क्या होता है बच्चों, बता सकते हो? आधार बटा लंब एल बटा डी, सोचो एल लाल बटा कक्का, लंब बटा आधार तो टेन थीटा होता है, तो आधार बटा लंब आपके पास देखो क्या हो जाएगा, कोट थीटा हो जाएगा। और थीटा यहाँ पे किसको लेना आपको, 180 माइनस थीटा को, ये वाला, क्योंकि त्रिभुज के अंदर कोण ये वाला है, ये तो बाहर वाला कोण है, समझ आई बात? तो ये डेरिवेशन इसी कारण थोड़ा हार्ड लगता है बच्चों को, क्योंकि इसमें एंगल वाला चक्कर पड़ जाता है। तो आपको जब इस त्रिभुज OPQ ले रहे हो तो इसका ही कोण लेना पड़ेगा। तो अब मुझे बताओ L बराबर D कोट 180 माइनस थीटा, तो L बराबर क्या आ जाएगा, D कोट 180 माइनस थीटा। इसका मान बताओ मुझे क्या होता है, कोट 180 माइनस थीटा। तो देखो यहां पर क्या आ गया, आपको अगर कोण निकालना होता है तो यहां इसको 90 गुणा के रूप में लिखना होता है, 90 गुणा 2 लिखेंगे, दो सम संख्या है तो बाहर वाला ये चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो ये तो अपने को पता लग, लग गया यहाँ पे कि ये कोट रहेगा और साथ में थीटा आएगा। अब आपको प्लस और माइनस का पता लगाना है, तो ये क्या है, चतुर्थांश होते हैं, इसमें सभी प्लस होते हैं, ठीक है, सभी प्लस होते हैं, इसमें साइन और कोसेक प्लस होते हैं, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, कोस और सेक प्लस होते हैं, और इसमें सॉरी लास्ट वाले में होते हैं, यहाँ कोट और टेन होते हैं। तो अपने को तो दूसरे ये 180 डिग्री यहाँ पर बन रहा है और उसमें से थीटा माइनस है, तो लगभग यहाँ पर आएगा 180 माइनस थीटा कोण, ठीक है। तो अब ये दूसरे चतुर्थांश में है और यहाँ साइन और कोसेक को छोड़ के बाकी सारे क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, तो आपका ये माइनस डी कोट थीटा हो जाएगा। देखो ये आपके पास जो ये लग रहा है ना मैथ, ये ग्यारहवीं क्लास पढ़ा है और ये मैथ आप पढ़ चुके हो थोड़ा बहुत इसका पार्ट जब आपने ग्यारहवीं क्लास की थी। और जिस बच्चे ने इसको नहीं पढ़ रखा तो देखो उसके लिए मैं अलग से तो नहीं बता सकता यहाँ पे भी ये कैसे होता है, चतुर्थांश कैसे लेते हैं, इस वीडियो में तो नहीं बता सकता, और वीडियो में बता दूंगा किसी में, ठीक है ना, कोई अलग से मैथ वाली बनाई तो। L बराबर माइनस डी कोट थीटा, ये हो गया। अब अपने को तो चाहिए डीएल का मान, तो अपने क्या करते हैं, दोनों तरफ, दोनों तरफ थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर थीटा के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं, तो ये हो जाता है dl बटा डी थीटा बराबर माइनस का d, ये तो पड़ा ही है, और कोट थीटा का क्या होता है, minus cosec square theta, minus cosec square theta. अवकलन दोबारा स्टार्ट हो गया ये वाला, ठीक है ना। तो अब dl बटा डी थीटा बराबर आपके पास क्या आ गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और डी थीटा को इधर भेज दो, तो dl का मान देखो मैं लिख रहा हूं minus d cosec square theta और साथ में डी थीटा, ये आ गया, ठीक है। अब ये वाली समीकरण आपके पास एक है, इसको दे दो समीकरण नंबर दो। ये dl का काम यहां पे खत्म हो गया, dl का काम खत्म हो गया। अब बात आती है r का मान। R का मान भी आपको L और थीटा के रूप में निकालना है, ठीक है। तो R का मान L और थीटा के रूप में निकालना, तो फिर से वही त्रिभुज लो बच्चों, यहाँ पे ये 180 माइनस थीटा है, ठीक है, ये Q है, ये यहाँ पे O है, ये यहाँ पे P बिंदु है, ठीक है, ये L दूरी है, ये D है और ये R है। तो अब R का मान देखो, R बटा D लिख दो यहाँ पे, R बटा में D, ये आपके पास क्या आ जाएगा, देखो आपके पास आ जाएगा R बटा D। तो आपको कहा था मैंने ये लंब है, ये आधार है और ये कर्ण है, ठीक है। तो अब R बटा D यानी कर्ण बटा लंब, तो लंब बटा कर्ण क्या होता है, साइन थीटा, तो उसका उल्टा ये हो जाएगा कोसेक थीटा। देखो किसी सूत्र में कोसेक कोट पहली बार आ रहे हैं, अगर आपने गौर किया हो तो, ठीक है। आज तक की फिजिक्स में इससे पहले ग्यारहवीं की जितनी आपने पढ़ी है और चाहे बारहवीं की अब तक की पढ़ी है, उसमें कोसेक और कोट वगैरह ये नहीं आए हैं, ठीक है। ये पहला फॉर्मूला है जिसमें कोसेक और कोट के रूप में उत्तर आ रहा है आपके पास। साइन कोस तो आपने हर यानी फॉर्मूले में पढ़ा है पहले। तो अब r बटा d बराबर कोसेक थीटा नहीं लिखेंगे यहाँ पे, ये भी मैंने गलती कर दी, यहां लिखेंगे 180 माइनस थीटा, 180 माइनस थीटा लिखेंगे। तो अब r बटा d बराबर r बराबर d कोसेक 180 माइनस थीटा। अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो मैंने आपको कहा था 180 डिग्री है ये, इसको 90 गुणा दो, जब यहाँ पे 90 के साथ सम संख्या का गुणा होता है तो कोसेक वही रहेगा, हर चीज वही रहेगी। लेकिन अगर ना हो, मान लो यहाँ 270 डिग्री होता है, यहाँ 90 गुणा तीन करना पड़ता, फिर आपको साइन को, कोसेक को साइन में, साइन को कोसेक में, तो इस तरीके से उनको चेंज करना पड़ता है। वो मैथ की बात है बात की। तो यहाँ कोसेक का कोसेक ही रहेगा, ठीक है, डी कोसेक थीटा। अब प्लस और माइनस चेक करना है तो ये दूसरे चतुर्थांश में था और दूसरे चतुर्थांश में साइन और कोसेक जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, प्लस होते हैं, तो ये डी कोसेक थीटा बन जाएगा। तो ये मान आ गया आपके पास, समीकरण नंबर तीन आ गई। अब आर और डीएल के मान आपके पास आ चुके हैं, ठीक है, तो इस आर का मान, डीएल का मान और जो आर का मान है, यहाँ माइनस नहीं आएगा, देखो बच्चों यहाँ माइनस माइनस प्लस हो गया। आर और डीएल के मान आप क्या करो, समीकरण नंबर एक में रख दो। तो आप लिखोगे आर व डीएल के मान समीकरण एक में रखने पर, रखने पर, ठीक है। तो अब बी बराबर आपके पास क्या आ जाएगा, म्यू जीरो बटा फोर पाई आई है ही इसके साथ म्यू जीरो आई बटा फोर पाई, समाकलन आ जाएगा डीएल साइन थीटा बटा आर स्क्वायर, तो डीएल का मान D cosec square theta D theta और बटा में क्या आ जाएगा R square D square cosec square theta और इनटू में यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो डीएल का मान रख दिया आर स्क्वायर और साइन थीटा तो पड़ा ही है, तो इनटू साइन थीटा भी आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया। अब d से ये d स्क्वायर कैंसिल और कोसेक कोसेक स्क्वायर से कोसेक स्क्वायर कैंसिल हो गए यहाँ पे, तो जो आपके पास बचेगा वो देखो क्या आएगा, b बराबर म्यू जीरो आई अपॉन में फोर पाई और यहाँ पर समाकलन में आ जाएगा, देखो ये d है तो d कांस्टेंट है, d का मान कभी नहीं बदलता क्योंकि मध्य बिंदु से आ, जो तार का मध्य बिंदु है तार से सीधी दूरी है जो बिंदु की, ये कभी नहीं बदलेगी, ठीक है ना। तो <clears throat> ये मध्य बिंदु से दूरी है इस बिंदु की, तो वो अब वही रहेगी, तो d को बाहर लिख लो और अंदर बचेगा आपके पास साइन थीटा और d थीटा। इतना लिखो एक बार आप, इसको उतारो, फिर अपने आगे करते हैं थोड़ा। समझ आई बात? आपको डेरिवेशन जरूर हार्ड लग रहा होगा, लेकिन इसको जब रफ कॉपी में तीन चार बार करके देखोगे तो आपको यही डेरिवेशन आसान लगने लगेगा। समझ आई बात बच्चों? ठीक है, आज ओनली ये डेरिवेशन ही कराऊंगा क्योंकि आज मैंने ज्यादा करवा दिया तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। इसके स्पेशल केस आपको कल करवाऊंगा मैं, और वीडियो भी काफी लंबी हो जाएगी, फिर मुझे भी दिक्कत हो जाती है थोड़ी।
अब देखो बच्चों आपके पास ये आ गया, ठीक है। अब आप, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं इसको दोबारा, mu zero I upon four pi D और समाकलन of sine theta D theta. अब आप लिमिट लगा सकते हो, क्योंकि डीएल की लिमिट नहीं लगती थी जब तक आपके फॉर्मूले में डीएल चल रहा था, तब तक आप लिमिट नहीं लगा सकते थे, लेकिन थीटा की लिमिट आप लगा सकते हो कि तार के नीचे से लेके और यहां तक लास्ट बिंदु तक, ठीक है, नीचे से लास्ट बिंदु तक ऊपर तक थीटा वन से लेके थीटा टू तक इसका मान चेंज हो रहा है, यानी, अ, थीटा वन नि-, निम्नतम मान है और थीटा टू अधिकतम मान है कोण का, इस, इसके बीच में ही कोण बदलेगा बस, ठीक है। तो ये थीटा वन से थीटा टू क्या आ जाएगी, लिमिट आ जाएगी इसकी। अब नेक्स्ट देखो, b बराबर साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, देखो साइन थीटा का अवकलन होता है कोस थीटा, ठीक है, तो समाकलन उससे अलग होगा माइनस कोस थीटा, और यहां पे आ जाएगा थीटा वन से लेके थीटा टू तक। समझ आई बात आपके, इतनी बात, ठीक है। तो अब अपने देखो क्या करेंगे, यहां पर लिमिट पुट कर देंगे, b बराबर आपके पास आ जाएगा mu zero I upon four pi D और माइनस कोस थीटा टू और माइनस में minus cos theta one. Limit रखनी तो आती है ना, माइनस का माइनस का कोस थीटा है तो इसको क्या करो, माइनस कोस थीटा टू और माइनस में माइनस कोस थीटा वन, क्योंकि ये माइनस का है खुद। तो अब b बराबर जो आपके पास आ जाएगा mu zero I upon four pi D, minus minus क्या हो गया प्लस, तो इसको अपने इस तरीके से लिख सकते हैं cos theta one minus cos theta two. ये आपके पास चुंबकीय क्षेत्र का मान आ गया है, किसके कारण, एक जो आपके पास लंबा चालक तार है उसके कारण, और उससे d दूरी पर अगर कोई P बिंदु स्थित हो, तार से जो सीधी दूरी है उसकी वो कितनी है, d है। तो आप इस सूत्र में रख के और इसका मान क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो बच्चों, ठीक है। अब यही फॉर्मूला आपने थोड़ा सा चेंज करते हैं, पहले ये देख लो आप, इसके बाद तो कुछ ही नहीं है, आपको क्या करना है, समाकलन करना है। तो समाकलन और अवकलन का रोल देख लो इसमें कितना बड़ा है, तो <clears throat> तभी आपको कहता हूं समाकलन अवकलन आपको याद करने यानी आने चाहिए, बहुत ही जरूरी है ये, क्योंकि अब असली काम स्टार्ट हो रहा है। इससे पहले आपके समाकलन अवकलन किसी चैप्टर में इतने यूज नहीं हुए, अब इस चैप्टर में ये खूब यूज होंगे। तो अपना समाकलन अवकलन जिसका भी कमजोर है वो मुझे बता दो। अगर मान लो कि आप में से चालीस पचास जाने भी मुझे कह देते हो हिंदी इंग्लिश मीडियम मिला के, तो मैं समाकलन अवकलन पर एक वीडियो बना सकता हूं आपके लिए।
ठीक है, और अगर आपको आता है तो बहुत बढ़िया बात है, फिर आपके समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब अपने क्या करते हैं, देखो नेक्स्ट जो इस इसी में टॉपिक है फाई वन व फाई टू के रूप में मान, के रूप में मान, यानी कि आपको चुंबकीय क्षेत्र का मान फाई वन और फाई टू के रूप में भी निकालना है। समझ आई बात? तो फाई वन और फाई टू के रूप में इसी का मान। तो अब देखो अगर मैं इस इस वाले की बात करता हूं, यहां पर ऊपर वाले की बात करता हूं, त्रिभुज ओ पी और ए, ठीक है, ओ ए पी। तो अब इसमें देखो बच्चों क्या हो जाएगा आपके पास, या नीचे वाले की बात कर लेते हैं, फाई वन और फाई टू की बात करते हैं। सबसे पहले आप नीचे वाले पे चलो, इस नीचे वाले त्रिभुज पर, यानी इधर मैं त्रिभुज बना देता हूं ये वाला ऐसे, तो ये वाला कोण थीटा वन है, इधर वाला कोण फाई वन है, ये वाला कोण 90 डिग्री है, ठीक है, 90 डिग्री है। तो अब मैं यहां पे लिखता हूं, आर का मान नहीं है, यहां से त्रिभुज कौन सा है, ओ पी और बी, त्रिभुज ओ पी बी से, ओ पी बी से अगर मैं लिखूं, देखो क्या, theta one plus phi one plus नब्बे डिग्री बराबर कितना होगा, 180 डिग्री होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग है ये वाला। तो अब देखो theta one plus phi one कितना हो जाएगा, ये 90 डिग्री इधर ले जाओ तो आपके पास 90 डिग्री बचा। अब आपको थीटा वन का मान फाई वन के रूप में निकालना है, तो थीटा वन आपका हो जाएगा 90 माइनस फाई वन, ये हो जाएगा। अब इसी तरीके से फाई टू का मान निकालें अगर अपने, फाई टू का मान, तो अब यहां पर फाई टू का मान अगर मैं ऊपर वाला त्रिभुज लेता हूं, अब देखो कौन सा त्रिभुज मैं ले रहा हूं, ये वाला, ये आपके पास ओ बिंदु है, ये पी है और ये बी बिंदु है, ठीक है, ये वाला कोण थीटा टू है और ये बी बिंदु है यहां पर। और <clears throat> दूसरा कोण कौन सा है, ये वाला कोण कितना है आपके पास, फाई टू है, ये वाला कोण 90 डिग्री है, ठीक है। तो <clears throat> इसमें अगर अंदर वाले की बात करूं तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा, 180 माइनस थीटा टू। तो आप त्रिभुज के तीनों कोण, त्रिभुज ओ पी बी से, इससे देखो क्या हो जाएगा, 180 माइनस थीटा टू और प्लस में 90 और प्लस में कितना आ गया आपके पास, 180 माइनस थीटा टू और प्लस में 90 और प्लस में फाई टू, तो बराबर कितना आ गया 180। 180 से 180 कैंसिल। और अब आप क्या करो, ये माइनस थीटा टू है तो इसका मान ही निकालना है, इसको उधर ले जाओ, तो थीटा टू बराबर आपके पास आ गया 90 प्लस फाई टू।
ये आ गया, ये थीटा वन के मान है। तो अब थीटा वन और थीटा टू के मान आप क्या करो, इस वाले फॉर्मूले में रख दो, ठीक है, इसमें ये भी यहाँ पर, तो यहाँ पे रखोगे तो बी का मान देखो क्या आएगा आपके पास, म्यू जीरो आई अपॉन में फोर पाई डी, और यहाँ पर देखो क्या आएगा cos theta one, theta one का मान नब्बे माइनस फाइव वन, तो ये आ गया कोस नब्बे माइनस फाइव वन आ गया, ठीक है, और माइनस में कितना आ जाएगा कोस नब्बे प्लस फाइव टू, माइनस में कोस नब्बे प्लस फाइव टू आ जाएगा, ये आ गया, ठीक है। तो अब बी का मान देखो बच्चों आपके पास क्या आ गया, म्यू जीरो आई अपॉन में फोर पाई डी, और यहाँ पर कोस नब्बे माइनस फाइव वन, तो यहाँ पर नब्बे गुणा एक आ रहा है और एक क्या है, विषम संख्या है, तो कोस किसमें चेंज हो जाएगा, साइन में। कोस साइन में चेंज होता है, साइन कोस में, कोसेक कोट में और कोट कोसेक में, सेक टेन में और टेन सेक में, इस तरीके से चेंज होते हैं। तो साइन कितना आ जाएगा फाइव वन, और प्लस और माइनस चेक करने के लिए नब्बे डिग्री से छोटा है तो पहले चतुर्थांश में और पहले चतुर्थांश में सारे क्या होते हैं, प्लस होते हैं, साइन फाइव वन। अब देखो यहाँ पे साइन कोस नब्बे प्लस फाइव टू है तो कोस तो साइन में चेंज हो गई और साथ में फाइव टू आएगा। अब माइनस और प्लस के लिए एक माइनस तो यहाँ पर है ही, ठीक है। अब इसका चेक करो तो ये नब्बे प्लस फाइव टू, नब्बे डिग्री से कुछ ज्यादा, मतलब दूसरे चतुर्थांश में और दूसरे में साइन और कोसेक की क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं, तो नेगेटिव नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला आपके पास क्या आ जाएगा चुंबकीय क्षेत्र का, फाइव वन और फाइव टू, और सबसे ज्यादा यूज, ज्यादा यूज ये वाला फॉर्मूला होगा, ये वाला नहीं होगा उतना जितना ये वाला फॉर्मूला आपको यूज करने के लिए आएगा। तो ये फॉर्मूले हैं दो बच्चों आपके आज के, जो जिसकी सहायता से आप क्या कर सकते हो, किसी लंबे सीधे चालक तार के लिए चुंबकीय क्षेत्र का मान निकाल सकते हो। तो आधे घंटे की क्लास हो चुकी है, अब इससे ज्यादा लंबी क्लास मैं नहीं ले सकता क्योंकि मुझे वीडियो एडिटिंग भी करनी होती है, तो इसमें दिक्कत बहुत आती है फिर। अब यही वीडियो आपकी पाँच या छः जीबी की बन गई है, इसको छोटा करूंगा तो डेढ़ दो घंटे लगेंगे, ठीक है। तो इसी कारण और ज़्यादा आपके दिमाग में आज घुस भी नहीं पाएगा, इस कारण क्या है, इसको जो याद करने का तरीका है ना वो देखो। अब यानी पिछले साल जब मैंने पढ़ाया था तो बच्चों को सबसे ज़्यादा दिक्कत इसी चैप्टर में आती थी। इसका कारण क्या है, क्योंकि ये चैप्टर आपका प्रैक्टिस मांगता है और प्रैक्टिस आप करते नहीं हो। इस फॉर्मूले को आज जितने बच्चे आप देख रहे हो वीडियो, अगर अपनी कॉपी में आज ही दो बार लिख के देख लोगे ना इस फॉर्मूले को, तो आप, मेरी गारंटी है जब दोबारा पढ़ने लगोगे, हो सकता है आप भूल जाओ, लेकिन आपको याद होगा भी हाँ ये यहाँ से ऐसे था, यहाँ से ऐसे बताया था सर ने, यानी आपको दिक्कत नहीं आएगी भी ये कैसे हो गया। अगर आप आज वीडियो देख के और इसको खुद कॉपी में दो बार करके देखते हो तो वीडियो क्या होती है, एक हेल्प के लिए होती है आपकी। टीचर का काम होता है रास्ता दिखाना, अब उस रास्ते पर चलना आपने है। तो अगर नहीं चलोगे, मैंने आपको रास्ता दिखा दिया, आप नहीं चलोगे तो फिर आप सफल नहीं हो सकते। समझ आई बात? तो इस फॉर्मूले को या इस जो डेरिवेशन आपको आज करवाया है, इसको दो या तीन बार कॉपी में लिख के देखो, फिर आप कमेंट करना वीडियो पर। कई बच्चे पहले ही कमेंट कर देते हैं वीडियो देख के कि सर हमारे तो समझ नहीं आया, ठीक है। फिर भी अगर नहीं समझ आता तो फिर मुझे बताओ कहाँ दिक्कत आती है, फिर आपकी सॉल्यूशन कर दूंगा मैं वहां पर। और <clears throat> अगर अवकलन समाकलन में आपको दिक्कत आती है तो वो मुझे जरूर बताओ। जितने ज़्यादा कमेंट होंगे ना उस हिसाब से मैं वीडियो बना सकता हूँ, नहीं तो फिर अपना जो चैप्टर चल रहा है वो चलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.